Ank 4 Rahu की एनर्जी को दर्शाता है। जिनका भी जन्म किसी भी मंथ की 4, 13, 22 या फिर 31 तारीख को हुआ है तो उनका मूलांक होता है 4। आज हम बात कर रहे हैं राहु की। असल में राहु का अपना कोई वजूद नहीं है, इसीलिए इसे छायाग्रह की संज्ञा दी गई है। हमारे भीतर चलने वाला अंतर्द्वंद है ये। हमारे जीवन को आगे बढ़ाने में, हमें पैम्पर करने में राहु का बहुत अहम रोल है। आज के इस कलयुग में राहु को राजा माना गया है क्योंकि खुराफाती दिमाग देता है, प्रैक्टिकल माइंड का व्यक्ति को बना देता है। जिस उद्देश्य को, जिस चीज को पाने का मन बना लिया तो साम दाम दंड भेद फिर उसे चाहिए ही चाहिए। उसे पाने के लिए सही या गलत किस रास्ते का चुनाव करता है ये अलग बात है, लेकिन यहाँ राहु उद्देश्य की पूर्ति जब तक करा नहीं देता तब तक व्यक्ति को कर्मशील रखता है, बेचैन रखता है। अगर आपका राहु मजबूत होगा, राहु की एनर्जी अच्छी होगी तो अपने लक्ष्य को पाने से आपको कोई भी नहीं रोक सकता। और अगर राहु की एनर्जी खराब हो जाए तो आदमी अपने लक्ष्य से भटक जाता है, गलत संगत में पड़कर अपना नाश कर बैठता है। वाणी में उसके कड़वाहट देख सकते हैं, उसका दिमाग ठिकाने पर नहीं रहता है, एंड टाइम पर काम उनके बनते बनते बिगड़ जाते हैं। अचानक से नुकसान हो जाना जिसकी आपने उम्मीद भी नहीं की होगी, नुकसान हो जाना, यहाँ तक कि बीमारी से परेशान रहना, बार बार डायग्नोज करवाने कर भी बीमारी पकड़ में ना आना, इसका साफ साफ अर्थ है कि आपकी राहु की एनर्जी सही काम नहीं कर रही है। आपको अगर ऐसा लगता है कि आपके साथ ऐसा हो रहा है तो सबसे पहले अपने भीतर ये ठान लें कि मुझे गलत संगत देने वाले लोगों से, मित्रों से दूरी बनाकर रखनी है, नशे का त्याग करना है। सबसे पहले अपने आप को पॉजिटिव वे में रखना है। नेगेटिव बातों को, सोच को अपने भीतर बिल्कुल भी नहीं लाना है। शंकालु स्थिति, अपनी भ्रम की स्थिति से अपने आप को बाहर निकालना है, क्योंकि दिखने में आप जितने साहसी लगते हैं उतने ही अंदर से आप डरे हुए होते हैं। कहीं ऐसा ना हो जाए, कहीं वैसा ना हो जाए, मन ही मन आप बहुत ज्यादा भयभीत रहते हैं। इसीलिए आसानी से आप लोग मित्र भी नहीं बनाते हैं। लोगों से एक दूरी बनाए रखने का एक बहुत बड़ा कारण यही है कि कहीं लोग आपके भीतर छिपे हुए डर को पहचान ना लें, आपके सीक्रेट्स ना जान लें। तो सबसे पहले आप अपने इस डर को अपने भीतर से दूर करें, अपने फियर फैक्टर पर काम करें। जब आप हर बात को पॉजिटिव वे में लेना शुरू कर देंगे तो नेगेटिव थॉट्स धीरे धीरे आनी बंद हो जाएंगी, क्योंकि हर सिक्के के दो पहलू होते हैं। जैसी सोच आप रखेंगे वैसे ही आपके विचार बनते चले जाएंगे, जैसे विचार बनते चले जाएंगे आपके कर्म भी वैसे ही होते चले जाएंगे। अपने भीतर कॉन्फिडेंस लाने के लिए, फियर फैक्टर दूर करने के लिए हमेशा बजरंग बली की शरण में रहें, बजरंग बली की उपासना करें।
अपने घर में गणपति विराजमान करें। स्टूडेंट्स अपनी स्टडी टेबल पर, जॉब और बिजनेस क्लास वाले लोग अपनी वर्क प्लेस पर छोटे से क्रिस्टल के गणपति रख सकते हैं। अपने साथ कैरी करने के लिए यह मैं इसीलिए मना करूंगी क्योंकि उससे ईश्वरीय जो एनर्जी है उसकी पवित्रता भंग होगी। राहु की नेगेटिव एनर्जी को दूर करने के लिए अपने घर में मोर पंख रख सकते हैं। सुबह शाम तेज आवाज में शंख, घंटी, मंत्र उच्चारण की स्वर चलते रहने चाहिए, तेज आवाज में चलते रहने चाहिए। कपूर या फिर नारियल के बुरादे की धुनी आप कमरे में जला सकते हैं। माथे पर चंदन का तिलक लगाएं। सुबह सुबह तुलसी जी की पत्तियां चबा कर खाएं। बीमार और शारीरिक रूप से अक्षम लोगों की आप जितनी यथासंभव मदद करेंगे उतना ही आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। अपनी ससुराल वालों से संबंधों को अच्छा बनाए रखें। संभव हो तो नीली वस्तुओं का दान करें। घर में कूड़ा कबाड़ बिल्कुल भी इकट्ठा ना होने दें। इलेक्ट्रॉनिक सामान जो खराब हो गया उसे घर में ना रखें। घड़ियां बंद पड़ जाएं तो उसे उसी वक्त बाहर निकालें। बंद घड़ियां घर में बिल्कुल भी ना रखें। अक्सर देखा गया कि घड़ियां बंद पड़ी हैं, ऐसे ही पड़ी हैं। बल्ब जो फ्यूज हो गए हैं वो भी ऐसे ही लगे हुए हैं। इससे आपके राहु के कारण नेगेटिविटी आती है। अपने घर में साफ और खुला वातावरण रखें। धूप और हवा आने की पूरी पूरी व्यवस्था भी रखें। जल्दबाजी में फैसला लेने से बचें। प्लानिंग ए के साथ प्लानिंग बी भी हमेशा तैयार रखें। अपनी बात पर हमेशा कायम रहें। अपने डिसीजन जल्दी जल्दी ना बदलें। अपने दिल की बातों को अपने करीबी जनों से, अपने प्रियजनों से अवश्य शेयर करें। और हाँ, रिश्तों में ओवर पॉजेसिव होने से बचें। जय श्री कृष्णा दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं एक नज़र अपने आप पर भी डालना चाहती हूँ। मैं R Rumi, एक काउंसलर, न्यूमरोलॉजिस्ट, वैदिक एस्ट्रोलॉजर। अगर आप भी अपनी लाइफ से जुड़ी किसी भी प्रकार की समस्या का समाधान मुझसे पर्सनल कंसल्टेशन चाहते हैं तो आप मुझसे इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं या फिर मुझे आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर भी मैसेज कर सकते हैं, जहां आप डिटेल में सारी जानकारी मुझसे प्राप्त कर सकते हैं। काउंसलिंग के जरिए आप अपनी डेट ऑफ बर्थ और कुंडली प्रेडिक्शन के द्वारा नेम के आधार पर अपनी हर प्रकार की समस्या का समाधान मुझसे 2 या 3 सेशन में प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन यहाँ एक बात का अवश्य ख्याल रखिएगा कि ये पर्सनल कंसल्टेशन पेड होती हैं। अगर आप अपने राहु की एनर्जी को अच्छा रखते हैं, राहु के अनुकूल ही अपना प्रोफेशन का चुनाव करते हैं, तो ज़रूर सफलता की सीढ़ियां आप चढ़ते चले जाएंगे। आज का डिजिटल युग, सोशल मीडिया राहु ही है, मोबाइल कम्युनिकेशन राहु है। इसका उपयोग आप किस तरह से करते हैं ये आप पर डिपेंड करता है। अगर आप अपने राहु को अच्छा रखेंगे, सही रास्ते का चुनाव करके आगे बढ़ेंगे, मन में भ्रम की स्थिति उत्पन्न बिल्कुल भी नहीं होने देंगे, तो ऐसी कोई ऊंचाई नहीं है जो आप छू ना सकें।
सभी सांसारिक सुख सुविधाओं का आप पूरा पूरा आनंद उठाएंगे। आपको सभी अंकों के साथ अपने सभी रिश्तों को बैलेंस बनाकर रखना होगा, तभी आप अपने रिश्तों में भी सुखद अनुभव प्राप्त कर पाएंगे। अपने रिश्तों को स्पेस दें, अपने साथी पर विश्वास बनाए रखें, वाद विवाद करने से बचें, रिश्तों में ज्यादा भावुक होने से बचें, अपने साथी को कंट्रोल करने से बचें। आपको हमेशा एक बात ध्यान में रखनी है कि जो आपके लिए है वो हमेशा आपके लिए ही रहेंगे। रिश्तों को खोने के डर से उन पर अपना आधिपत्य न जमाएं। बड़ी भूल कर बैठेंगे, जैसे रेत मुट्ठी से फिसल जाती है, रिश्ते भी आपसे ऐसे ही छूट जाएंगे अगर आप उन्हें अपने कंट्रोल में रखना चाहेंगे तो। इसीलिए स्पेस देना जरूरी है। रिश्तों को भी खुली हवा में सांस लेने दो। आपको अपनी लाइफ में राहु की एनर्जी का सही सही उपयोग करना होगा, वरना जिसके साथ जुड़ गया उसकी एनर्जी को 4 गुना बढ़ाने का ये कार्य करेगा। और अति हर चीज की हानिकारक होती है। ये मिथ्य है कि राहु हमारा शत्रु ग्रह है। हमारे भीतर अगर राहु की एनर्जी नहीं होगी तो हम अपने जीवन में अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने में असफल रहेंगे। ना तो विचारों में तीव्रता होगी और ना ही एक्शन करने में, क्योंकि राहु ही तो है जो हमें पैम्पर करता है, व्यक्ति को उद्देश्य पूर्ति के लिए उकसाता है। आपको यहाँ समझना होगा कि कोई भी प्लेनेट हमारा शत्रु नहीं होता। हम इन प्लैनेट्स की एनर्जी को अपने आचरण के द्वारा, अपने व्यवहार के द्वारा स्वयं ही खराब कर लेते हैं। अगर हम प्रकृति के नियमों के अनुसार चलते हैं तो हमारी एनर्जी भी डिस्टर्ब नहीं होगी, क्योंकि हम जैसा कर्म करते हैं वैसे ही इन प्लैनेट्स की एनर्जी हमारे साथ चलती है। इन प्लैनेट्स को अच्छा रखेंगे तो इनकी एनर्जी आपके लिए बेनिफिशियल रहेगी, खराब रखोगे तो यही प्लैनेट्स आपकी एनर्जी को नेगेटिव कर देंगे और आपके एंटी नंबर तक एक्टिव हो जाएंगे। जैसे कि अंक 4 वालों के शत्रु अंक कौन से बनते हैं? 1, 2 और 9 का अंक, सूर्य, चंद्र और मंगल। साथ में ही 7 का अंक, केतु का अंक भी कई बार विस्फोटक बन सकता है, क्योंकि राहु और केतु दोनों एक ही हैं, दोनों ही भ्रमित ज्यादा रहते हैं। अगर यहाँ पर राहु प्रबल हो गया तो केतु भी राहु के जैसे ही रिजल्ट देना शुरू कर देगा, क्योंकि राहु दिमाग से काम करता है और केतु दिल से काम करता है। यहाँ राहु केतु को भ्रमित करके अपने तरीके से उससे काम लेगा। इन सब के बावजूद परिस्थितियां अगर ऐसी हो जाएं कि कुछ समझ ना आए तो काउंसलिंग की मदद भी अवश्य लें, ताकि आप अपने जीवन को एक सही दिशा प्रदान कर सकें, अपने जीवन को उच्चतम ऊंचाइयों की ओर ले जा सकें। अंक 4 के बारे में अगर आप डिटेल में जानकारी चाहते हैं, अपने जन्म के दिन के बारे में गहराई से जानना चाहते हैं, तो अंक 4 पर बनी मेरी ये दोनों वीडियोस अवश्य देखेगा। इनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अब आप चाहे 13 तारीख को जन्मे हैं, 22 तारीख को जन्मे हैं या फिर 31 तारीख को जन्मे हैं, ईश्वर ने आपको 4, 13, 22 या फिर 31 के अंक के साथ ही क्यों पैदा किया है, आपकी डेस्टिनी क्या है, इन सब की डिटेल में जानकारी आपको मेरी इन वीडियोस में अवश्य जानने को मिलेगी। अब आप चाहे 4 फरवरी को जन्मे हैं, 13 मार्च को जन्मे हैं, 22 अप्रैल को जन्मे हैं या फिर 31 मई को जन्मे हैं, आपको अपने कैरियर का चुनाव कैसे करना चाहिए, इन वीडियोस को देखकर आपको आपकी लाइफ का चैप्टर समझने में आसानी होगी, आपका विजन क्लियर होगा। तो कितना कनेक्ट हो पाए हैं मेरी इस वीडियो के साथ, कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा।
अगर आप अपने बारे में और भी अधिक जानकारी चाहते हैं और भी गहराई से जानना चाहते हैं अपने आप को, तो मेरे साथ जुड़े रहिए। मेरे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो आगे शेयर करना भी बिल्कुल मत भूलिएगा।
हाँ, अगर आप मुझसे पर्सनल कंसल्टेशन चाहते हैं, अपनी समस्याओं का निदान पाना चाहते हैं तो वो पेड हैं। आप उसके लिए मुझसे व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर आप मुझसे इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं। मैं R Rumi अभी आप सबसे विदा लेना चाहूँगी। जय श्री कृष्णा दोस्तों।